गाईज आपने गोर किया होगा कि आपके आज पास कई ऐसे लोग हैं जिनके बहुत सारे दोस्त होते हैं और आप लोग इस सोचते हैं कि काश इतने दोस्त मेरे भी होते हैं पर सवाल ये है कि आखिर इतने दोस्त बनते कैसे हैं दोस्त बनाए कैसे जाते हैं, उसके तरीके क्या हैं, देखें बहुत सारे तरीके हैं, लेकिन आज इस वीडियो में मैं आपको सबसे असान और सबसे अच्छा तरीका बताता हूँ, ध्यान से सुनिएगा, देखें एक study के अनुसार ये कहा गया है, कि अगर आप किसी से कर रहे हैं, और उस बातचीत में आप सिर्फ 20% ही बोलें, लेकिन 80% उसकी बातों को सुने, तो वो बंदा शायद आपका दोस्त जल्दी बन जाएगा, लेकिन उसकी बात को सुनने के लिए नहीं सुनना है, उसकी बात पर गोर भी करना है, ये बहुत important है, गाईस आपको य एक ऐसा पक्षी है, जो कि मगरमच के मूँ के अंदर चला जाता है, लेकिन इसके बावजूद भी मगरमच उसे खाता नहीं है, उस पक्षी का नाम है Egyptian Flower Bird, पर सवाल यह है कि ऐसा होता क्यों है, देखिए ऐसा इसलिए होता है कि मगरमच के दातों में फसुवे खाने को वो Egyptian Clover Bird अंदर जाके चुक-चुक के खाता है, जिससे मगरमच के दात साप हो जाते हैं, अब इससे मगरमच को भी फायदा है, और उस बर्ड को भी फायदा है, और इसी वज़ए से मगरमच उसको हाम नहीं करता है, गाइस यह Amazing informative वीडिया को कैसे लगी, चैट सेक्शन में जर दूसरा, मार्स की मिट्टी में नमी पाई गई हैं, तीसरा, वहाँ पर पर्याप्त मातरा में सनलाइट आती हैं, जिससे हम लोग सोलर पावर पैदा कर सकते हैं, चोथा, मार्स के चारो तरफ एट्मोसफेर है, जो की हमें सन से आने वाली harmful cosmic rays से बचा सकता है, पांचवा, म मार्स ही अकेला ऐसा प्लैनेट है, जो की habitable zone में आता है, क्या इसके पहले तक के information आपको पता थी?